शादी के बाद इस खास जगह पर हनीमून के लिए जाएंगे रनबीर कपूर और आलिया भट रनबीर कपूर और आलिया भट की शादी 14 अप्रेल को हो गई है दोनों की शादी का फैन्स काफी समय से इंतजार कर रहे थे और फाइनली दोनों शादी के बंधन में बंध गए पांच साल के रिलेशन्शिप के बाद दोनों अब पती-पत्नी बन गए है दोनों की शादी के फोटो सोचल मीड़ा पर वाइरल हुई पड़ी है फैन्स से लेकर सेलब्स तक सभी दोनों को बधाया दे रही है शादी में दोनों ने ओफ फाइट कलर के आउटफिट्स पहने थे जिसमें दोनों का रॉयल लुक नज़र आ रहा था दोनों साथ में पॉर्फेक्ट लग रहे थे शादी के बाद कापल्स हानी मून पर जाते हैं हर सलब भी काम से ब्रेक लेकर हानीमून पर जाते हैं तो अब क्योंकि रनबीर और आलिया की शादी हो गई है सब बस यही जानना चाहते हैं कि दोनों हानीमून के लिए कहां जाएंगे रेपोर्ट की मताबिक दोनों अपनी फेवरिट जगह जाने का प्लान बना रहे हैं इस जगह दोनों पहले भी जा चुके हैं और वहां एक दूसरे के साथ रुमांटिक टाइम स्पेंट कर चुके हैं लेकिन तब दोनों बता और बॉइफरिंट गर्फरिंट गए थे बता दे कि वो जगह है साथ आफरिका यहां दोनों ने नया साल साथ में सेलेब्रेट किया था दोनों यहां पहले के तरह सफारी एंजॉय करने वाले हैं खेर देखते हैं कि यह बात कितनी सच है दोनों जब हनिमून के लिए जाएंगे तो इस बारे में कनफर्म पता चल जाएगा वैसे ऐसा भी हो सकता है कि दोनों अभी हनिमून पर नई जाएं क्योंकि कुछ दिनों पहले खबरे आई थी कि दोनों के पास अभी काम बहुत है और अपने अपने प्रोजेक्स को पूरा करने के बाद ही दोनों हनिमून पर जाएंगे आलिया ने खुद सबसे पहरे शादी के फोटो शेर की फोटो शेर करते हुए आलिया ने लिखा आज हमारे परिवार और दोनों के बीच हमने घर में जो हमारा फेवरिट स्पोट है बैलकनी जहां हमने हमारे पांच साल के रिलेशन बिताए और आज शादी कर ली आलिया ने ये भी लिखा अब हम साथ में और मेमरीज बनाने के लिए एक्साइटिड है जिसमें खोब, प्यार, हसी, comfortable silence, movie nights, silly fights, wine date और Chinese bites हो थांक यू इतना प्यार और light देने के लिए हमारे इस special moment पर इन सब ने हमारे moment को और special बना दिया ये लोगना कि वोगना के लिए और प्यूश्चा